आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel sarkari guruji में। आज हम पढ़ने वाले हैं paryavaran aur hum का अध्याय तीन, जिसका शीर्षक है बीजों का बिखरना। अध्याय के बीच जो प्रश्न हैं उनका उत्तर भी हम साथ ही बनाते जाएंगे। आइए पाठ शुरू करते हैं। उत्क्रमित मध्य विद्यालय बसबुटिया चंद्रमंडी के बच्चे जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर वर्धमान महावीर के मंदिर का दर्शन करने जमुई जिला के सिकंदरा प्रखंड स्थित लछुआर गांव आए थे। इसे जैनियों का एक समूह भगवान महावीर की जन्मस्थली मानता है। सभी बच्चे मंदिर प्रांगण में घूम रहे थे, तभी इला की नज़र मंदिर की दीवार पर गई। वहां पीपल का एक छोटा सा पौधा दिख रहा था। उसने कहा, दीवार पर पीपल का पौधा कैसे उगाया? सब लोग दीवार पर उगे पीपल के पौधे को देखने लगे। ईसु ने कहा, हमारे घर की चार दीवारी पर भी इसी तरह के कुछ पौधे उगे हुए हैं। शिवांशी बोली, अपने विद्यालय के पुराने भवन में भी कुछ पौधे उगाए हैं। आइए अब प्रश्नों को देखें। बताइए, आपने भी अपने आसपास दीवारों पर या ऐसे अन्य स्थानों पर पेड़ पौधों को उगे देखा होगा। आपने इस तरह के किस किस स्थानों पर कौन-कौन से पौधे को उगे देखा है? तो आइए सारणी बनाते हैं। स्थान, पौधे का नाम, छत के कोने पर नीम, घर की पुरानी दीवार पर बरगद, पुराने दीवार पर गूलर। पौधा वहाँ कैसे उगा होगा? अपने साथियों के साथ चर्चा करके लिखिए। तो आइए इसका उत्तर जानते हैं। जब किसी पेड़ पौधे का बीज किसी भी तरह से कहीं पहुंच जाता है तो वहीं वह अपने जन्म लेने की अनुकूल परिस्थितियां ढूंढने लगता है। अगर बीज को मिट्टी, पानी, ताप, हवा समुचित मात्रा में मिलते हैं तो वह अनुकूल मौसम में अंकुरित होकर बढ़ने लगता है। इस प्रकार से पौधे छत के कोने, घर की दीवार या पुराने दीवारों पर उगाते हैं। शिवांशी ने शिक्षिका से पूछा, पेड़ पौधे दीवारों पर कैसे उगाते हैं? शिक्षिका ने कहा, जब किसी पेड़ पौधे का बीज किसी भी तरह से कहीं पहुंच जाता है तो वहीं अनुकूल परिस्थितियां ढूंढने लगता है। अगर बीज को मिट्टी, पानी, ताप, हवा समुचित मात्रा में मिलते हैं तो वह अनुकूल मौसम में अंकुरित होकर बढ़ने लगता है। इरा बोली, पौधों के बीज इधर उधर कैसे चले जाते हैं? शिक्षिका ने कहा, भिन्न भिन्न पौधों के बीज भिन्न भिन्न तरीकों से इधर उधर जाते हैं। किसी बीज को हवा उड़ाकर ले जाती है तो कोई पानी में बहकर कहीं चला जाता है। कोई बीज अपने फलों के फटने के बाद बिखर जाता है तो किसी बीज को पशु पक्षी एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाते हैं। मनुष्य भी अपनी आवश्यकता अनुसार बीजों को नियंत्रित तरीके से बिखेरता है। यहाँ पे नियंत्रित तरीके से बिखेरने का अर्थ खेती करने से है। आइए आगे बढ़ते हैं। इरा बोली, पौधे के बीजों का एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने का राज क्या है? शिक्षिका बोली, इसे जानने के लिए आइए पहले विचार करें कि किसी पेड़ पौधे जैसे इमली या नींबू के सारे बीज उसके पेड़ के नीचे ही गिर जाएं तो क्या होगा? ईसु, सभी बीज उग जाएंगे। तो इस पर शिवांशी बोलती है, नहीं नहीं, कुछ ही बीज उगेंगे। इसके बाद फिर से इरा बोलती है, कोई बीज नहीं उगेगा। इरा वापस बोलती है, अगर बीज उगेंगे भी तो बढ़ नहीं पाएंगे और मर जाएंगे।
बताइए, आपको क्या लगता है अगर किसी पौधे के सभी बीज उसी के नीचे गिर जाएं तो क्या होगा? तो आइए इसका उत्तर जानते हैं। यदि किसी पौधे के सभी बीज उसी के नीचे गिर जाएं तो कोई ज़रूरी नहीं कि सभी बीज उग जाएंगे और वृद्धि करेंगे। बीजों को उगने व वृद्धि करने के लिए उन्हें पर्याप्त स्थान, प्रकाश, हवा, पानी, मिट्टी आदि की जरूरत होती है, जो पौधे के नीचे पर्याप्त रूप से प्राप्त नहीं हो पाते हैं। यही कारण है कि सभी बीज उग नहीं पाते और न वृद्धि कर पाते हैं। शिक्षिका, बच्चों आप सभी ने बहुत बढ़िया उत्तर दिया। पेड़ पौधे तभी वृद्धि कर पाते हैं जब उन्हें पर्याप्त स्थान, हवा, पानी, मिट्टी और सूर्य का प्रकाश आदि मिलता हो। पौधे के बीजों को ये सब आसानी से उपलब्ध हो सकें, इसलिए वे अपने मातृ पौधे से बिखर कर दूर चले जाते हैं। इससे पेड़ पौधे की प्रजाति सुरक्षित रहती है, उनका विस्तार होता है। बीजों के एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने को बीजों का बिखरना कहा जाता है। ईसु, दीदी, बीजों के बिखरने के बारे में हमें विस्तार से बताइए। तरह तरह से बिखरते बीज। शिक्षिका, बीज अपनी संरचना के आधार पर अपने बिखरने का माध्यम चुनते हैं। आइए समझें किस तरह के बीज अपने बिखरने हेतु कौन से माध्यम का उपयोग करते हैं। चटक कर बिखरने वाले बीज। कुछ पौधों के बीज सरसों के दाने की तरह छोटे छोटे और गोलाकार होते हैं। वे फलियों के सूख कर फटने के बाद बिखर जाते हैं। हरश्रृंगार या गुलमेहदी के बीज फटकर या चटक कर बिखरते हैं। तो ये चित्र जो है ये गुलमेहदी के फल और बीज का है। ये फल रहा और ये रहा बीज। आइए आगे बढ़ते हैं। आप भी अपने आसपास जाकर ऐसे पौधों को खोजकर उनके नाम लिखिए जिनके बीज फलों के सूखकर फटने से बिखर जाते हैं। तो आइए उत्तर जानते हैं। कुछ पौधों के नाम निम्नलिखित हैं जिनके बीज फलों के सूखकर फटने से बिखर जाते हैं। वे हैं अंडी के बीज, सरसों के बीज, उड़द के बीज, हरश्रृंगार या गुलमेहदी के बीज आदि। क्या कोई ऐसा भी पौधा मिला जिसके सूखे फल आपके हाथ से सटते ही फट जाते हैं और उनके बीज बिखर जाते हैं? तो आइए इसका उत्तर जानते हैं। हाँ, मूंग, उड़द तथा अंडी के पौधे हैं जिनके सूखे फल हाथ से सटते ही फट जाते हैं और उनके बीज बिखर जाते हैं। हवा में उड़ने वाले बीज। कुछ बीज बहुत हल्के फुल्के होते हैं, उनके चारों ओर रोएं होते हैं या पंख की तरह पतली झिल्ली होती है। ये हवा में उड़कर दूर दूर पहुंच जाते हैं। ये हैं कपास के बीज। कपास के बीज के चित्रों को देखिए और बताइए कि क्या आपने ऐसी संरचना वाले किसी पौधे के बीज को हवा में उड़कर एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाते देखा है? उनके नाम बताइए। तो इसका उत्तर होगा, ऐसी संरचना वाले बीजों के नाम हैं अकवन या पलास के बीज। आइए आगे बढ़ते हैं। पानी में तैरकर बिखरने वाले फल। कुछ पौधों के फल पानी में तैरकर एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंच जाते हैं। ऐसे फल हल्के एवं पानी में तैरने वाले होते हैं। कमल एवं कुमुदनी के पौधों के फल पानी में बहते हुए ही एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचते हैं। फल के सरगल जाने से बीज बिखर जाते हैं।
आपके आसपास पानी के पौधे किस प्रकार उगते हैं, उनके बारे में लिखिए। तो आइए इसका उत्तर जानते हैं। हमारे आसपास पानी के कुछ पौधे स्वतः ही उगाते हैं, लेकिन कुछ पौधों का बीज भी डाला जाता है। स्वतः उगने वाले कुछ पौधों के फल पानी के साथ बहकर एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंच जाते हैं। ऐसे फल हल्के एवं पानी में तैरने वाले होते हैं। कमल एवं कुमुदनी के पौधों के फल पानी में बहते हुए एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचते हैं। फल के सरगल जाने से बीज बिखर जाते हैं तथा स्वतः उग आते हैं। पौधे का नाम, बीज डूबता है या नहीं, तो आइए सूची बनाते हैं। पानी फल, जिसे हम सिंघारा भी कहते हैं, तो सिंघारा का बीज नहीं डूबता है। जलकुंभी, जलकुंभी का बीज नहीं डूबता है। कर्मी, कर्मी का बीज नहीं डूबता है। भेंट का फूल, भेंट के फूल का बीज नहीं डूबता है। आइए आगे बढ़ें। जानवरों की सवारी। बीजों के बिखरने में पशु भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। गोखरू की तरह कांटेदार बीज या कुछ घास के बीज पशुओं के शरीर से चिपक कर एक स्थान से दूसरे स्थान पर चले जाते हैं। तो ये रहा गोखरू का बीज। ऐसे बीजों की सूची बनाइए जो जानवरों के शरीर से चिपक कर बिखरते हैं। तो आइए सूची बनाते हैं। पहला है गोखरू का बीज, दूसरा है मोथा अर्थात घास के बीज। मोथा एक प्रकार का घास है। पक्षियों द्वारा बिखराव। कुछ पौधों के बीज चिपचिपे होते हैं। जब पक्षी इनके फलों को खाते हैं तब ये बीज उनकी चोंच पर चिपक जाते हैं। पक्षी जब किसी अन्य जगह पर जाकर चोंच से बीज को छुराते हैं तो ये बीज नई जगह पर पहुंच जाते हैं। लसोरा के बीज को छूकर देखिए, जिनका बिखरना पक्षियों के द्वारा होता है। कई फल ऐसे होते हैं जिन्हें पक्षी बीज सहित खा जाते हैं। फल तो उनके पेट में पच जाता है, किंतु बीज नहीं पच पाते। मल के साथ ये बीज बाहर निकल आते हैं। ये जहां गिरते हैं वहीं अनुकूल परिस्थितियों में अंकुरित हो जाते हैं। वे बीज हैं पीपल, बरगद और अमरूद के। आइए आगे बढ़ते हैं। बीजों का बिखरना न केवल पौधों की प्रजातियों को हजारों वर्षों से बचाकर रखने में सहायक रहा है, बल्कि इससे अलग-अलग जगहों पर रहने वाले मनुष्यों को भी उपयोगी फल फूल वाले पौधे मिलते रहे हैं। प्रकृति भी बीजों के बिखरने में सहायता पहुंचाती है तथा उनके बिखरने हेतु बीजों में उपयुक्त अनुकूलता भी उत्पन्न करती है। इसी के साथ paryavaran aur ham का यह अध्याय हमने पूरा कर लिया। मिलते हैं अगले वीडियो में नए अध्याय के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।